Hello दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही प्यारी जैकेट वाली कुर्ती बनाना सिखाऊंगी, जिसके लिए हमने मेजरमेंट लिया है चेस्ट चौवालीस, वेस्ट उनतालीस, हिप चौवालीस, शोल्डर चौदह और लेंथ अड़तीस। और हमने ये यहाँ पर निशान लगा लिया है पहले ड्राफ्टिंग पर। ये हमने यहाँ से शोल्डर का हाफ लिया है, ये नेक हमने थ्री इंच का रखा है यहाँ पर, और जो नेक की लंबाई है वो हमारी फाइव इंच है। इसी तरह ये हमने आर्म होल लिया है, शोल्डर का हाफ और हाफ इंच प्लस, और ये डेढ़ इंच पर शेप दी है और ये एक इंच पर दी है, ये फ्रंट की है। इसी तरह हमने ये यहाँ से आर्म होल से और यहाँ तक और ये निशान लगाया है वेस्ट का, वेस्ट का फोर्थ भाग। और यहाँ पर ये हमने वेस्ट से और नीचे तक सात इंच पर निशान लगाया है हिप का, हिप का फोर्थ भाग। इसी तरह हमने ये नीचे लिया है, जितना हिप पर लिया है उतना ही हमने ये नीचे की चौड़ाई रखी है, और ये साइड में एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। cutting कर लेंगे और अपना डबल फैब्रिक पर इसको सेट करेंगे। यहाँ पर हम बैक साइड का नेक रखेंगे साढ़े तीन इंच, इसकी भी इस तरह गोलाई कर लेंगे। इस तरह हमने एक cutting कर लिया है। पहले हम इसमें से बैक पीस निकालेंगे, उसके बाद ये आर्म होल और नेक कट करेंगे। कुर्ती बनाने के लिए मैंने ये मटेरियल लिया है, ये हमने फेसिंग ली है जो हम जैकेट में यूज करेंगे, अस्तर लिया है और ये हमने जैकेट के लिए फैब्रिक लिया है। ये हम कुर्ती का फैब्रिक है हमारा, इससे मैचिंग का हमने ये जैकेट का फैब्रिक लिया है। सबसे पहले हम अपना बैक पीस निकालेंगे, इसको डबल करेंगे फैब्रिक को और बैक पीस निकाल लेंगे।
इस तरह हमने अपने फैब्रिक की चार तय की है और फ्रंट और बैक दोनों साथ कट कर लेंगे। जो फ्रंट का नेक और आर्म होल है वो हम बाद में कट करेंगे, पहले ये cutting कर लेंगे।
इस तरह हमारी फ्रंट और बैक की cutting हो गई है। अब हम इसमें जैकेट का निशान लगाएंगे। जैकेट हम सोलह इंच की लेंगे तो सोलह इंच पर एक निशान लगा लेंगे, सोलह और हाफ इंच सिलाई के लिए साढ़े सोलह इंच पर। अब एक यहाँ पर सीधी लाइन बनाएंगे और यहाँ पर नेक पर एक निशान लगा लेंगे डेढ़ इंच का। और अब हम अपनी जैकेट का निशान लगाएंगे।
ये हमारी जैकेट होगी, तो इसको पीस को अलग कर लेंगे। अब हम ये वाला पीस लेंगे और इस पे हम अस्तर की फेसिंग की और ये वाली cutting करेंगे। इस वाले पीस को हम इस तरह डबल करेंगे सीधा और अपनी ड्राफ्टिंग रखेंगे यहाँ पर और ये cutting कर लेंगे। इसी तरह इनकी भी हम cutting कर लेंगे।
इस तरह हमने ये तीनों फैब्रिक एक साथ रख लिए हैं, फेसिंग भी, अस्तर भी और अपना नीचे वाला फैब्रिक भी। और ये अपनी ड्राफ्टिंग सेट कर ली है। और जो वहाँ पर गोलाई है हमारी, वहाँ पर हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है क्योंकि हाफ इंच हमारा सिलाई में भी आएगा। अब हम इसकी cutting कर लेंगे।
इस तरह ये हमारी जैकेट आएगी। अब हम लुप्पी बनाएंगे। लुप्पी बनाने के लिए यहाँ पर एक पट्टी cut कर लेंगे। ये हमने लुप्पी बनाने के लिए एक पट्टी cut कर ली है। इसमें से हम आठ लुप्पी बनाएंगे और डोरी बनाने के लिए भी फैब्रिक cut कर लेंगे। इस तरह हम डोरी इस वाले फैब्रिक की बनाएंगे अपनी, इस तरह लेंगे और इसमें से हम बाईस ग्रेन वाली पट्टी cut करेंगे डोरी के लिए। इस तरह हमने ये बाईस ग्रेन की पट्टी cut कर लिया है। इनको ज्वाइंट करेंगे और सिलाई लगाकर इसको सीधा कर लेंगे। इसी तरह हम सिलाई में सबसे पहले अपनी ये पट्टी तैयार करेंगे और इसमें से छोटी छोटी लुप्पी cut कर लेंगे। इस तरह हमने ये आठ लुप्पी cut कर ली है, चार एक साइड लगाने के लिए और चार एक साइड लगाने के लिए। ये हम किस तरह सेट करेंगे ये हम आपको अपने एक पीस में बताएंगे। ये हमने जैकेट का एक पीस लिया है, ये हमने किस तरह सेट किया है। पहले ऊपर की साइड हमने ये वाला फैब्रिक रखा है और ये सीधी साइड हमने अस्तर लगाया है। फिर हमने इसके नीचे फेसिंग लगाई है और यहाँ पर हमने ये चार निशान लगाए हैं, ऊपर से एक इंच पर और नीचे डेढ़ डेढ़ इंच पर। पहले हम अपनी लुप्पी सेट करेंगे इस तरह अंदर की साइड, यहाँ पर इस तरह अपनी लुप्पी सारी सेट कर देंगे।
इस तरह हमने ये अस्तर पर अपनी लुप्पी सेट कर ली है। अब हम अपना ये वाला फैब्रिक इसके ऊपर इस तरह रख देंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे गोलाई में। नेक सिलेंगे यहाँ से और इस तरह एक सिलाई लगा लेंगे गोलाई में। इस तरह हमने यहाँ पर एक सिलाई लगा ली है गोलाई में और यहाँ पर गोलाई में हल्के हल्के कट लगा लेंगे जिससे ये हमारा अच्छे से सेट हो जाए। कट लगाने से ये हमारा अच्छे से सीधा हो गया है और इसकी गोलाई भी अच्छी आई है। अब हम यहाँ पे आयरन करेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह हम पहले ये दूसरा वाला पीस भी तैयार कर लेंगे इसका। जिस तरह हमने इसमें लुप्पी लगाई है इस तरह लुप्पी लगाकर इस तरह हमने आयरन किया और यहाँ पर एक सिलाई लगा ली है। इसी तरह हमने ये अपना दूसरा पीस भी तैयार कर लिया है। सेम जैसे ये हमने तैयार किया है वैसे ही ये किया है। अब हम इसको अपने फ्रंट पीस पर सेट करेंगे। ये हमारा कुर्ती का फ्रंट पीस है, इस पे हम इसको सीधा रखेंगे इस तरह और एक पीस इस साइड लेंगे और एक पीस इस साइड लेंगे। ये हमारा इस तरह आएगा। अब हमें पहले एक सिलाई हम यहाँ पर लगाएंगे जिससे ये दोनों नेक सेट हो जाए दोनों साइड, और आर्म होल पर भी एक सिलाई लगा देंगे और यहाँ पर भी एक सिलाई लगा देंगे जिससे ये हमारे जैकेट और नीचे का फैब्रिक सेट हो जाए। इस तरह यहाँ पर ये नेक पर, शोल्डर पर और आर्म होल पर और यहाँ पर सिलाई लगाकर इसको फैब्रिक को सेट कर लेंगे। इस तरह ये हमने जो जैकेट बनाई है ये अपनी कुर्ती पर सेट कर ली है। यहाँ सिलाई ली है हमने और यहाँ पर और यहाँ पर हमने पिनअप किया है। अब जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम cut कर लेंगे, इसको उल्टा करेंगे इस तरह, और ये हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको cut कर लेंगे। नेक पर भी है हल्का सा और आर्म होल पर। इस तरह ये हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक cut कर लिया है। अब हम इसके शोल्डर ज्वाइंट करेंगे, इस तरह रखेंगे।
और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, दोनों शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। इस तरह हमने अपने दोनों पीस के शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। अब हम यहाँ पर एक पाइपिंग की पट्टी लगाएंगे। ये हमने बाईस ग्रेन की पट्टी कट की है, इसको हम यहाँ पर सेट करेंगे। इस तरह लेंगे, यहाँ से लेंगे जॉइंट से और इसको इस तरह यहाँ पर पूरी गोलाई में लगा देंगे। ये जो हमारी जैकेट का नेक है इसको भी हम पट्टी के साथ ही सेट करेंगे। इस तरह ये हम बाईस ग्रेन की पट्टी पूरे नेक में लगा लेंगे। इस तरह हमने ये बाईस ग्रेन की पट्टी लगा ली है। अब हम इसको आज सुई से फोल्ड करेंगे। वैसे मैंने आपको मशीन से भी इसे सिखा रखा है, अगर आपको मशीन से बनानी हो तो इसको पहले से फोल्ड करके रखें पट्टी को और फिर इसको इस तरह फोल्ड करके सिलाई लगा सकते हैं। लेकिन आज हम इसमें सुई से करेंगे, तो सुई से हम इस तरह करेंगे फोल्ड, इस तरह लेंगे, एक फोल्ड करेंगे पट्टी को और फिर एक फोल्ड इस तरह कर लेंगे। तो ये हमारी पट्टी इस तरह पाइपिंग निकल के आएगी बाहर। एक फोल्ड ऐसे और एक फोल्ड ऐसे, फिर सुई से हम इस पे तुरपाई कर देंगे। सुई से तुरपाई करने से हमारी अच्छी फिनिशिंग आती है और हमारी ये पाइपिंग भी अच्छी निकल जाती है। इस तरह हम इसको पूरी गोलाई को सुई से पाइपिंग निकाल कर तैयार कर लेंगे। पहले एक फोल्ड इस तरह करेंगे, फिर इसको फैब्रिक को इस तरह फोल्ड कर देंगे और फिर जो ये हमारा कुर्ती का फैब्रिक है इसमें सुई निकालेंगे इस तरह और फिर ये पाइपिंग में इस तरह इस तरह लेंगे और ये हमारी पाइपिंग इस तरह तैयार हो जाएगी। तो हम इसी तरह पहले ये पूरी इस तरह हमने ये अपनी पाइपिंग को फोल्ड कर लिया है और अब साइड की सिलाई लगाएंगे। साइड की सिलाई के लिए हम दोनों फैब्रिक को इस तरह एक दूसरे के ऊपर रखेंगे। यहाँ पर हमने फिटिंग के अकॉर्डिंग निशान लगा लिए हैं और यहाँ पर हम हिप लाइन तक सिलाई लगाएंगे। और जो ये जैकेट का फैब्रिक है ये भी हम इसकी दोनों पीस के बीच में रखेंगे, ये भी हमारा सिलाई में आएगा अंदर की साइड। इस तरह हमने साइड की सिलाई लगाकर ये तैयार कर ली है कुर्ती। अब हम यहाँ फ्रंट के पोर्शन में पट्टी लगाएंगे, जैसी हमने जैकेट का फैब्रिक है वैसी। ये हमने पांच इंच की पट्टी कट की है इस तरह।
इसको यहाँ पर हम पल्ले पर इस तरह सेट करेंगे। तो हम इसको किस तरह सेट करेंगे, ये पल्ला लेंगे पहले फ्रंट का इस तरह, और इसको पट्टी को हम इस तरह उल्टा कर लेंगे और उल्टी साइड ये पट्टी पहले हम इस तरह सीधी ज्वाइंट कर लेंगे। ये हमने पट्टी उल्टी साइड ली है क्योंकि बाद में इसमें सिलाई लगाकर, एक सिलाई लगाकर पहले पट्टी और ये अपनी कुर्ती अटैच कर लेंगे यहाँ पर। इस तरह ये पट्टी हमने यहाँ पर पल्लू पर सेट कर ली है और यहाँ पर हमने आयरन किया है। जितने में पट्टी फोल्ड करनी है उतने पे हमने ये आयरन से इसको सेट कर लिया है। अब हम इसको इस तरह रखेंगे सीधी साइड। इस तरह एक सिलाई तो यहाँ पर लगाएंगे नीचे की साइड और एक सिलाई ऊपर की साइड लगाएंगे, जिससे हमारा ये बॉर्डर यहाँ पर सेट हो जाए। इससे हमारी कुर्ती का लुक अच्छा आएगा। इसी तरह हम अपनी स्लीव्स पर लगाएंगे, उस पर हम छोटा बॉर्डर लगाएंगे। इस तरह ये हमने नीचे से बॉर्डर तैयार कर लिया है अपना। एक सिलाई यहाँ पर लगाई है और एक यहाँ पर लगाई है। अब हम इसकी डोरी डालेंगे। ये डोरी हमने तैयार कर ली है। इसको हम इस तरह लेंगे, एक इस साइड से इस तरह से हमने ये डोरी डाल ली है इसमें और ये हमारी जैकेट तैयार हो गई है। अब हम इसमें स्लीव्स लगाएंगे। स्लीव्स के लिए हमने ये फैब्रिक फोल्ड किया है चार तह में। यहाँ से जो साइड में से बचा हुआ था कुर्ती में से, वो यहाँ से हमारी लेंथ कम है तो हम ये वाला फैब्रिक लेंगे। ये भी हमने चार तह में किया है, जहाँ पर ज्वाइंट वाला है तो इसको ज्वाइंट के साथ इस तरह सेट कर देंगे और यहाँ पर ये इस तरह रखेंगे और अब स्लीव्स का निशान लगा लेंगे। यहाँ से ये हमने साढ़े नौ इंच रखा है, चेस्ट का फोर्थ भाग माइनस वन इंच। यहाँ से हम जितना हमने नेक लिया था उतना लेंगे और यहाँ से इसको इस तरह गोल कर देंगे। इस तरह ये हमने स्लीव्स कट कर ली है। अब ये जो हमारा है फैब्रिक इसको अलग अलग कर लेंगे। अब इस तरह एक स्लीव्स लेंगे अपनी और ये वाला फैब्रिक यहाँ पर सेट कर लेंगे।
आप इस तरह भी लगा सकते हैं या फिर एक साइड से लगाने के बाद दूसरी साइड हम इसको फोल्ड भी कर सकते हैं। हम इसको इसी तरह सिंपल तरीके से लगाएंगे, यहाँ पर इसको ज्वाइंट कर देंगे।
इस तरह ये हमने अपनी कुर्ती रेडी कर ली है। इसकी स्लीव वगैरह लगाकर परफेक्ट तैयार कर ली है और कुर्ती का लुक बहुत ही प्यारा लग रहा है, एकदम रेडीमेड लुक आ रहा है कुर्ती का। ये जो हमने प्रिंटेड फैब्रिक लिया है ये हमारा हाफ मीटर था और जो ये प्लेन फैब्रिक लिया है ये हमारा ढाई मीटर था। तीन मीटर में हमारी ये टोटल कुर्ती तैयार हो गई है और ये बहुत ही खूबसूरत लग रही है। आप भी इस तरह की कुर्ती बनाकर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें और शेयर करें। Thank you.